बड़े बुजुर्गों का एक अलग तरह का सहारा होता है। आप उसे मॉरल सपोर्ट कह लें या इमोशनल सपोर्ट, लेकिन घर में उनका होना ही काफ़ी है। ऐसे ही बड़े बुजुर्ग की भूमिकाओं में दिखते थे manmohan krishna. उनकी प्यारी सी मुस्कान, चेहरे पर भावनाओं का सैलाब कहीं ना कहीं देखने वालों को उनसे बहुत गहरे जोड़ देता था। शायद इसीलिए वो 40 सालों तक Hindi फिल्म दर्शकों के चहेते character artist रहे।
पालने वाला इसे मरने के लिए छोड़ गया है और मारने वाला इसे जिंदगी दे रहा है।
मान जाओ मान जाओ चंपा रानी, ये भी एक दिल लगी रहेगी।
पाप है ना, ये पाप मैं कर रहा हूँ, एक बाप अपनी बेटी के लिए कर रहा है।
manmohan krishna ने भी उसी दौर में फिल्मी दुनिया में कदम रखा था जब फिल्में एक टैबू हुआ करती थीं। उस पर क़यामत ये कि उन्होंने अपनी प्रोफेसर की नौकरी छोड़कर फिल्मों को अपनाया था। उस वक्त उनका ये कदम रिस्की तो था, मगर अपने पैशन को फॉलो करने के लिए रिस्क तो लेना पड़ता है, और अगर मौका सामने हो तो उसे छोड़ना भी बेवकूफ़ी होता है। इसीलिए उन्होंने ये रिस्क लिया। हुआ ये कि एक इंटरव्यू देने वो मुंबई गए थे। वहाँ एक जानने वाले के यहाँ पार्टी थी और क्योंकि वो कॉलेज के दिनों में अपनी सिंगिंग के लिए बहुत मशहूर थे तो वहाँ भी उनसे गाने की गुजारिश की गई। उनकी आवाज़ और पर्सनालिटी से मुतासिर होकर वी शांताराम उनके पास आए और उनसे उनके फ्यूचर प्लान्स के बारे में पूछा। साथ ही उन्हें फिल्मों में काम करने का ऑफर भी दे दिया। हालांकि उस वक्त वो वी शांताराम को पहचानते नहीं थे, मगर जान पहचान के बाद भी वो अपने डॉक्टर पिता की वजह से उस ऑफर को स्वीकार करने से झिझक रहे थे। मगर वी शांताराम की हौसला अफजाई ने उनकी सारी झिझक दूर कर दी और यहीं से एमएससी पास फिजिक्स के प्रोफेसर manmohan krishna के जीवन की दिशा बदल गई। उनकी पहली फिल्म रही 1947 की अंधों की दुनिया, जिसमें वो लीड रोल में नजर आए और एक गाना भी गाया। इसी फिल्म में नहीं बल्कि आगे भी कई फिल्मों के गीत उन्होंने गाए।
आंसुओं से जो बुझे जाते हैं।
इनमें मराठी म्यूजिकल मतवाला शायर राम जोशी का Hindi वर्जन भी शामिल है, जिसमें उन्होंने मुख्य भूमिका भी निभाई थी। 1949 की फिल्म अपना देश का टाइटल सॉन्ग गाने के अलावा इसमें वो एक सोफिस्टिकेटेड विलन के किरदार में दिखे। 1950 में आई देवानंद की फिल्म अफसर में भी उन्हें गाना गाने का मौका मिला, मगर एक सिंगर के रूप में उनका करियर परवान नहीं चढ़ पाया और इसका अफसोस उन्हें हमेशा रहा।
बस्ती बस्ती पर्वत पर्वत गाता जाए बंजारा।
ये गाना ओरिजिनली manmohan krishna की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया था, मगर फिल्म में रफ़ी साहब के गाए वर्जन को यूज़ किया गया।
11 अगस्त 1922 को जन्मे manmohan krishna को सबसे यादगार character artist कहा जा सकता है। उनके किरदारों ने दर्शकों को हमेशा प्रभावित किया। उन्हें ऐसे किरदार निभाना पसंद था जो उनकी असल इमेज से एकदम अलग हों, और इसे उनकी खुशनसीबी कह सकते हैं कि उन्हें अलग-अलग किरदार निभाने का मौका भी मिला, वरना अक्सर character artist टाइपकास्ट हो जाते हैं। बैजू बावरा, अनारकली, बसंत बहार, नया दौर, साधना जैसी फिल्मों में उन्होंने अलग-अलग तरह के रोल्स किए, लेकिन उनका सबसे यादगार किरदार है धूल का फूल फिल्म से, जिसमें उन्होंने अब्दुल रशीद नाम के एक ऐसे व्यक्ति की भूमिका की थी जो एक लावारिस हिंदू बच्चे को पालता है। इसके लिए उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का Filmfare अवार्ड भी दिया गया।
तू हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा।
ये फिल्म चोपड़ा कैंप की थी, यानी बी आर चोपड़ा और उनके भाई यश चोपड़ा की। manmohan krishna दोनों भाइयों के पसंदीदा कलाकार थे। चोपड़ा ब्रदर्स की नया दौर, साधना, धर्मपुत्र, वक्त, आदमी और इंसान से लेकर हमराज, दाग, दीवार जैसी कई फिल्मों में वो छोटी बड़ी भूमिका निभाते नजर आए। बाद में यश चोपड़ा ने ही उन्हें निर्देशक बनने का मौका भी दिया। उन्नीस सौ उनासी में आई ये फिल्म सुपरहिट रही और इसके गाने तो आज भी बहुत पसंद किए जाते हैं। फिल्म थी नूरी। लेकिन इसके बाद उन्होंने फिर किसी फिल्म का निर्देशन नहीं किया। करीब 250 फिल्मों में अपने अभिनय के रंग बिखेरने वाले manmohan krishna ने एक चरित्र कलाकार के तौर पर बहुत वैरायटी दी, हर तरह के किरदार को पर्दे पर साकार किया। मगर उनके खुद के पसंदीदा किरदार थे बसंत बहार के गुरु लहरी बाबा,
संगीतकार, मुझे गाली दी तूने?
साधना फिल्म का खलनायक लालू उस्ताद
चंपा बाई, लोग तुम्हें रात भर के लिए बीवी बना सकते हैं, जिंदगी भर के लिए नहीं।
और 20 साल बाद का कातिल रामलाल।
अच्छा, तो तुम ही हमेशा रात को जागीरदारों का खून करने के लिए इधर फिरते हो।
हालांकि उन्हें बुरे आदमी के तौर पर इमेजिन करना ही थोड़ा मुश्किल है, पर उन्होंने खलनायकी में भी रंग जमाया है। कॉलेज के दिनों में उनकी बहुत इच्छा थी रेडियो पर काम करने की, मगर जब प्रोग्रामिंग के इंटरव्यू के लिए गए तो उनसे कहा गया कि आप टेक्निकल साइड के लिए अप्लाई करें। जब टेक्निकल के इंटरव्यू के लिए गए तो कहा गया कि आपको तो प्रोग्रामिंग के लिए अप्लाई करना चाहिए था। लेकिन बाद में उन्हें मौका मिला और उन्होंने कैडबरीज फुलवारी नाम से एक रेडियो शो होस्ट किया। manmohan krishna ने Hindi के अलावा कई पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। असल ज़िंदगी में वो एक खुश मिजाज इंसान थे, जहाँ जाते रौनक कर देते। 3 नवंबर 1990 को खुशियाँ लुटाता ये शख्स इस दुनिया को अलविदा कह गया और पीछे छोड़ गया अपने बेमिसाल अभिनय की सौगात।